और मैंने अरहर की दाल ली, यानी कि मैंने बहुत अच्छे से डोंगे में भिगा दिया है और इसको बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया था। अब मैंने एक सब्ज़ी कट कर ली है, गंगा फल, लौकी, शिमला मिर्च, टमाटर, हरी मिर्च, इनको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। और एक प्याज ली है, इसको भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। इधर मैंने बैंगन लिया है, इसको भी मैंने कट करके पानी में डाल दिया है। अब मैंने कुकर लिया है, कुकर को अच्छे से गर्म कर लेंगे। गैस ऑन करके मैंने कुकर को चढ़ा दिया है। अब इधर कुकर मेरा गर्म हो चुका था, अब अपनी सब्जियां डाल देंगे। तो मैं सारी सब्जियां डाल दूंगी जो मैंने चॉप करके रखी हैं, जैसे गंगा फल, शिमला मिर्च, लौकी, प्याज, हरी मिर्च, टमाटर, ये सारी सब्जियां मैं डाल दूंगी। मैं बहुत Simple तरीके से sambhar बना रही हूँ, लेकिन यकीन मानिए ये sambhar बहुत टेस्टी बनी थी। आपने अगर मेरी ट्रिक से बना ली तो आप रोज़ रोज़ बनाएंगे और बहुत इजी तरीके से बता रही हूँ, आपको बहुत अच्छे से ये समझ में भी आ जाएगी। तो सारी सब्जियाँ मैंने डाल दी हैं। अब जो मैंने टू अरहर की दाल को भिगा के रखा था इसको डाल देंगे। अब अपनी अरहर की दाल डाल देंगे। अब इसमें हम पहले स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। ये sambhar मैं ज़्यादा सी मात्रा में बना रही हूँ, कम से कम एक भगोना भर के sambhar बना रही हूँ। नमक डाल दिया है। अब दो चम्मच भर के पिसा हुआ धनिया डाल देंगे। एक चम्मच पिसी हुई मिर्च डाल देंगे। और एक छोटी चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल देंगे। अब पानी लगा देंगे। हम कम से कम आठ दस लोगों के लिए sambhar बना रहे हैं तो बहुत सारी sambhar बनके तैयार होगी। इधर मैंने खटाई भिगा दी थी, आप चाहें तो इमली के पल्प भी डाल सकते हैं, पानी भी डाल सकते हैं। इधर मैंने कम से कम सात आठ खटाई की खापे भिगा दी थी, इनको डाल दी। अब हम लिड लगा देंगे और चार विसल आने तक इसको पका लेंगे। इससे चार विसल आने से सब्जियां हमारी बहुत अच्छे से मैश हो जाएंगी, क्योंकि sambhar में सब्जियां थोड़ी खड़ी होनी चाहिए, थोड़ी मैसी मैसी होनी चाहिए। तो एक विसल आ गई है। अब दूसरी विसल भी आ गई है और दो विसल मैंने पहले ही लगा ली थी। गैस को ऑफ कर दिया है, कुकर ठंडा हो गया। अब लिड हटा के चेक कर लेंगे। देखिए अब अपनी जो sambhar है उसको थोड़ा थोड़ा मैसी कर लेंगे, क्योंकि सब्जी हमारी बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है, खड़ी खड़ी लग रही है, तो थोड़ी सी इसकी सब्जियों को सॉफ्ट कर देंगे। को थोड़ा सा मैश कर लेंगे। इससे हमारी सब्जी थोड़ी खड़ी भी रहेंगी और थोड़ी मैसी मैसी हो जाएंगी। ऐसे sambhar हमारी बहुत टेस्टी भी लगती, देखने में भी और खाने में भी। इधर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है गैस ऑन करके। अब इसमें ऑयल लगा देंगे, एक बड़े चम्मच ऑयल लगा देंगे। अब इसमें एक छोटे चम्मच राई डाल देंगे।
लाल मिर्च लेंगे, उसको तोड़ के डाल देंगे। दो तीन मैंने खड़ी साबुत मिर्च डाल दी हैं। अब इनको अच्छे से चटकने देंगे। राई और मिर्च को बहुत अच्छे से चटकने देंगे। हींग डाल देंगे। करी पत्ते नहीं थे, इसीलिए आपके पास करी पत्ते हों तो ज़रूर डाल दिएगा, क्योंकि करी पत्ते sambhar में बहुत अच्छे होते हैं और डालना भी चाहिए। अब हम अपनी sambhar डाल देंगे। देखिए कितने इजी तरीके से मैंने sambhar आपको बनाना बताई है, कितनी इजी तरीके से। इस तरीके से बच्चा बच्चा sambhar बना लेगा कि जो सब्जियां आपके पास हो उन सब्जियों को आप sambhar में यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा मैंने गर्म पानी करके रखा था, तो एक गिलास मैं इसमें गर्म पानी डाल दूंगी, क्योंकि sambhar थोड़ी गाढ़ी लग रही थी, पतली sambhar अच्छी लगती है। अब इसको थोड़ा सा चला लेंगे। अब इसमें हम sambhar मसाला डाल देंगे। जो होम home made sambhar मसाला ये मैंने घर पे ही बनाया है। कम से कम दो तीन चम्मच भर के हम इसमें sambhar मसाला डाल देंगे। इससे sambhar में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। Sambhar में sambhar मसाले का पूरा टेस्ट होता है। तो आप इसको घर पे भी बना के रख सकते हैं। ये sambhar मसाला मैंने घर पे ही बनाया था और बना के स्टोर करके आप इसको रख सकते हैं। तो हो गया ना एक इजी काम। आप घर पे भी sambhar का मसाला तैयार करके जब आपका मन हो sambhar बना सकते हैं। तो इस तरीके से मेरी यम्मी सी sambhar बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। कैसे यम्मी सी sambhar बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। तो हो गया ना इजी तरीका। आप इजी तरीके से sambhar बनाएंगे तो एक बार नहीं, इसको दस बार बना सकते हैं। तो मेरे मेथड से आप sambhar ज़रूर बनाना। और sambhar मसाला अगर आपको होममेड चाहिए तो मैं उसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि मैं sambhar मसाला कभी मार्केट से नहीं मंगाती हूँ, घर पे ही बना के sambhar मसाला में बना के sambhar मसाले में यूज़ करती हूँ। तो इस तरीके से बिल्कुल यम्मी सी sambhar बन गई है। पूरे घर में sambhar की खुशबू खुशबू दौड़ रही थी। देखने में भी यम्मी थी, खाने में भी यम्मी थी। अगर आपने भी बना ली तो उंगलियां चट कर जाएंगे। तो अब इसमें ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। तो यम्मी सी sambhar बन के तैयार हो चुकी है। अब sambhar है तो idli तो होगी होगी, तो idli तो बनाना बनती है। तो फिर क्या, हम फिर किचन में दौड़ पड़े। Sambhar को एक साइड रख दिया हमने उठा के और idli को बैटर को बनाने लगे। तो हमने कम से कम आधा केजी सूजी ली थी, वो भी हमने बारीक वाली ली थी। देखिए मोटी सूजी नहीं लेनी है, बारीक वाली सूजी लेनी है। और कम से कम इसमें मैंने दही लिया था, खट्टा दही था, और कम से कम ये मैं चम्मच भर भर के डाल दे रही हूँ। देखो दो चम्मच डाल दी है, कम से कम ये कटोरी भर के होगा, तीसरी चम्मच भी डाल दी है। तो ये एक कटोरी मैंने दही डाल दिया है। दही सूजी को बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे, दही में बिल्कुल फुटके ना रहें। इस तरीके से मैं दही और सूजी को बहुत अच्छे से मिक्स कर दूंगी। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे।
और हिलाते जाएँगे। देखिए इस तरीके से हम पानी डालते जाएँगे और चलाते जाएँगे, इसलिए गुठलियाँ भी ना रहें, बिल्कुल बिल्कुल इसमें हमें लम्स बिल्कुल इसमें नहीं रखनी है। और इसको खूब अच्छे से एक डायरेक्शन में इसको खूब अच्छे से घुमा लेना है, यानी कि फेंट लेना है। इससे इडलियाँ हमारी बहुत अच्छी बनके तैयार होंगी। अब इसको पाँच मिनट मैंने रेस्ट के लिए छोड़ दिया था। जब पाँच मिनट हो गए थे उसके बाद देखा सूजी मेरी बिल्कुल थिक हो गई थी, तो थोड़ा सा इसमें पानी और डाल दूँगी। अब इसको अच्छे से एक डायरेक्शन में करके बहुत अच्छे से मैं सूजी को फेंट लूँगी। तो इसलिए इडलियाँ जो है मेरी बहुत सॉफ्ट सी बनके तैयार होंगी। तो आपको इडलियाँ का जो बैटर है वो बहुत अच्छे से फेंट लेना है, क्योंकि सूजी की जो इडली होती है वो तो झटपट बन जाती हैं। तो ये सूजी तो आप पाँच मिनट में भी बना के खा सकते हैं। अब इसमें हम एक इनो लेंगे और आधा पाउच इसमें डाल देंगे। पूरे बैटर में नहीं डालना है, मैंने थोड़ा सा बैटर कम कर दिया था, तो आधे आधे बैटर में डालिएगा, जिससे क्योंकि जो इनो का जो काम होता है, जो प्रोसेस होता है, वो पाँच छः मिनट बाद बंद हो जाता है। तो आप इडलियाँ रख देंगे, उसके बाद रखे हुए बैटर में जो आपने इनो डाला है वो आपका काम नहीं करेगा, तो आपको थोड़ा इनो और डालना है। तो इसलिए मैंने थोड़े थोड़े बैटर को दो पार्ट में डिवाइड करके आधे बैटर में इनो डाल दिया है, आधे में जब मैं दोबारा से डालूँगी अपने इडली मेकर में तब डालूँगी। तो देखिए मैंने इनो को भी बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है, बिल्कुल फूला फूला और फ्लफी बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। अब मैंने ना तो कटोरियाँ ली हैं ना साँचे लिए हैं, तो आप बताइए मैंने क्या लिया है। तो मैंने ये ढक्कन लिए हैं प्लास्टिक के। आपके पास जैसे डिब्बे हों उन ढक्कनों में ऑयल लगा लीजिए धुलने के बाद, और इन ढक्कनों में इडली बहुत आसानी से निकल आती हैं। और जिस शेप के ढक्कन होंगे उस शेप की इडली आपकी बन के तैयार हो जाएँगी। तो है ना एक एक नया सीक्रेट, जिससे एक का सोचा होगा कि हम अपने जो खाने पीने के सामान के ढक्कन है उसमें भी इडली बना सकते हैं। तो मैंने अपने डिब्बों के ढक्कन निकाल लिए थे एक साइज़ के और उनको वॉश कर लिया था, उसमें तेल अच्छे से लगा दिया था और उन ढक्कनों में अपने बैटर को डाल देंगे। इसमें इडलियाँ पकती भी बहुत जल्दी हैं और निकलती भी बहुत जल्दी हैं, इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि अगर आपके यहाँ साँचा ना हो, कटोरी में ना निकल पाए, तो आप प्लास्टिक की कटोरियाँ, प्लास्टिक के ढक्कनों में इडली को बना सकते हैं और बहुत अच्छी सी इडलियाँ भी निकलती हैं। तो ये इडली मेकर से ज़्यादा काम करते हैं। तो एक बार मेरे कहने से आप इनको इन ढक्कनों में, प्लास्टिक के बर्तनों में ज़रूर बना के देखना, बहुत अच्छी इडली बन के तैयार होंगी। इधर मैंने एक भगोने में दो ग्लास पानी रख दिया है, पानी गर्म हो गया था, ऊपर से मैंने छलनी रख दी है। अब जिन मैंने ढक्कनों का यूज़ किया था वन बाई वन ऐसे ही सारे ढक्कन रख दूंगी।
ऐसे ही वन बाई वन सारे ढक्कन मैं रख दूँगी। देखिए, ये तीन ढक्कन मेरे एक से हो गए थे और बाकी थोड़े से अलग अलग है, लेकिन इनमें इडलियाँ बहुत अच्छी बनी थी। आप मेरे कहने से प्लास्टिक की कटोरी या जो भी आपके पास प्लास्टिक की बाउल, कटोरियाँ हो, ढक्कन हो, उसमें आप बना सकते हो। बहुत अच्छी इडलियाँ बनती हैं इनमें। कटोरियों में और इडली मेकर में तो आपने हमेशा बनाई होंगी, लेकिन अगर आपके यहाँ ना हो तो आप इस तरीके से भी इडली बना के एंजॉय कर सकते हैं। अब हम लिड लगा देंगे और पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। पंद्रह मिनट के बाद हम चेक करेंगे इनको, क्योंकि पंद्रह मिनट में ये इडलियाँ हमारी बहुत अच्छे से पक के तैयार हो जाएँगी। देखिए, बिल्कुल फूली फूली इडलियाँ बन के मेरी तैयार हो चुकी हैं। तो आपने कभी सोचा था कि हम प्लास्टिक के ढक्कनों में भी इडलियाँ बना सकते हैं? भैया, मैंने तो सोचा था कि मैं इन ढक्कनों में भी इडलियाँ बना सकती हूँ। तो इन सारे ढक्कनों को हम निकाल लेंगे और एक मिनट में ही ढक्कन ठंडे होने के बाद बहुत जल्दी इसमें से इडलियाँ हमारी निकल जाएँगी। देखिए, मैं ढक्कन दिखा दे रही हूँ आपको सारे। तो निकल गई ना जल्दी से इडलियाँ, ऐसे ही सारे ढक्कनों की इडलियाँ निकल के तैयार हो जाएँगी। देखिए, हाथों में करते ही सारी इडलियाँ मेरी निकल के तैयार होती जा रही हैं और बहुत अच्छी इडलियाँ बनी थी। वैसे कि अधिक देर ठंडी होनी चाहिए, छुरी से निकालो या चम्मच से निकालो, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं था। अगर नहीं निकले तो भी आप एक साइड अगर थोड़ा सा नाइफ से कर देंगे तो भी आसानी से इडली निकल के आ जाएगी आसानी से। देखिए कितनी बढ़िया इडली बनी है ना। तो आप इसको ज़रूर, मेरे इस मेथड को आप ज़रूर अपनाना। कितनी बढ़िया इडली बन के तैयार हो गई। सारी इडली मैंने ऐसे ही निकाल के तैयार कर ली है। अब मैंने एक प्लेट ली थी। अब इसमें मैंने sambhar और इडली लगा लिए। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है sambhar और इडली, बिल्कुल देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो बनी ना अच्छी से idli sambhar. तो आप भी बनाइएगा और इनको एंजॉय कीजिएगा। हमने तो भाई संडे स्पेशल में इस तरीके की इडलियों को बहुत एंजॉय किया था। आप भी इनको एंजॉय कीजिए। और पसंद आई हो वीडियो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करना। तो हम तो चलते हैं खाने के लिए, आप भी जल्दी दौड़िए किचन में बनाने के लिए। मैं आपको पास से इसलिए दिखा रही हूँ, देखिए कितनी बढ़िया इडली बनी है। तोड़ने पे भी बिल्कुल बहुत अच्छी सी जाली बन के आ रही है। मेरी यहाँ सबको बहुत पसंद आई थी ये इडली। तो पसंद आई हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और जाते जाते बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करना। और इस idli sambhar को बहुत एंजॉय करना, क्योंकि मैंने तो भाई बहुत एंजॉय की थी।
देखिए, एक कितनी बढ़िया लग रही है ना इडली। ये भी मैंने बनाई थी ढक्कनों में ही, देखिए कितनी बढ़िया देखने में लग रही है। बच्चों को भी आनंद आ गया, पतिदेव को भी आनंद आ गया। फिर मैंने एक मिनी इडली बनाई थी, इसको मैंने फ्राई की थी। तो मैंने फ्राई पैन में ऑयल, राई, थोड़ी सी हल्दी, हरी मिर्च, सूखी मिर्च डाल दी थी, इनको बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया था। हल्दी को थोड़ा सा भून लेंगे, इसलिए कच्चापन ना रहे। अब देखिए, ये मैंने थोड़ा सा मैं तेल कम लग रहा था तो तेल को डाल देती हूँ। देखिए, अब अपनी हल्दी जो है उसका पूरा कच्चापन निकालना है। अब इसको अच्छे से भून लेंगे। अब हमने जो मिनी इडली बनाई है, इन इडलियों को वन बाई वन डालते जाएँगे। सारी इडलियों को ऐसे ही डाल देंगे। देखो, ये मैंने छोटे छोटे सांचों में बनाई थी मिनी इडली, लग रही है ना बढ़िया। इस तरीके से मैंने ये फ्राई वाली इडली भी बना के तैयार करी थी, ये भी खाने में मज़ा आ गया। तो मेरे यहाँ इस तरीके की तीन प्रकार की इडलियों को हमने एंजॉय किया था, ढक्कन में, कटोरी में और जो छोटी छोटी इडलियों को फ्राई करके, और sambhar भी इतनी यम्मी से बन के तैयार हुई थी। तो आप भी मेरी वीडियो को फुल्ली वॉच करके इस तरीके की इडलियों का एंजॉय कर सकते हैं। लग रही है ना यम्मी? और ये इडली बहुत बच्चों को बहुत पसंद आती है। थोड़ा सा इसमें ऊपर से नमक डाल देंगे। अब यम्मी सी फ्राई वाली इडली बनके हमारी तैयार हो चुकी है। अब इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और आधे मिनट में ये बहुत अच्छे से फ्राई भी हो जाएँगी। देखिए, अब मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखा देती हूँ। इनको आप ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं, sambhar और चटनी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही बहुत अच्छी लगती हैं। तो मैंने आपके साथ तीन प्रकार की इडलियाँ और sambhar आपके साथ शेयर की है। तो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। Thanks for watching, like और सब्सक्राइब। एक इडली को मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। देखिए मिनी इडली कितनी बढ़िया लग रही है। Bye, take care, thanks for watching, like और सब्सक्राइब।